नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे अज्ञेय जीवन व साहित्यिक परिचय। जैसा कि हम सब जानते हैं, अज्ञेय का पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय है, जो कि अज्ञेय इनका उपनाम है। आइए सबसे पहले इनके जीवन के बारे में और उसके बाद साहित्य के बारे में विस्तार से जानने का प्रयास करते हैं। जीवन की अगर बात करें तो इनका जन्म हुआ 7 मार्च 1911 ईस्वी में हुआ देवरिया जिले में। इनके पिता पंडित हीरानंद शास्त्री, जो कि पुरातत्व विभाग में कार्य करते थे, जिसके कारण अज्ञेय को अनेक स्थानों पर घूमने का अवसर प्राप्त हुआ। शिक्षा की अगर बात करें तो प्रारंभिक शिक्षा इनकी घर पर ही हुई। पंजाब विश्वविद्यालय से इन्होंने मैट्रिक की परीक्षा पास की। उसके बाद लाहौर से इन्होंने बीएससी किया। अंग्रेजी में इन्होंने एमए प्रारंभ तो की थी, लेकिन उसे ये पूर्ण नहीं कर पाए थे। क्यों नहीं कर पाए थे? क्योंकि इनका झुकाव क्रांतिकारी गतिविधियों की तरफ था, यानी ये उस समय होने वाले जो क्रांतिकारी आंदोलन थे उसमें इनको भाग लेने में ज़्यादा आनंद आ रहा था या ज़्यादा रुचि थी, इसीलिए इन्होंने अपनी एमए बीच में ही छोड़ दी। इनको अनेक बार जेल में भी जाना पड़ा था। इनके कार्यक्षेत्र की अगर बात करें तो कुछ वर्षों तक इन्होंने आकाशवाणी में काम किया, लेकिन वहाँ पर भी इनके मन को संतुष्टि नहीं मिली। उसके बाद ये सेना में भर्ती हो गए थे कैप्टन के पद पर। वहाँ से सेवानिवृत्त होकर ये लेखन कार्य की ओर इनका झुकाव हुआ, संपादन कार्य की ओर इनका झुकाव हुआ। इसके साथ साथ इन्होंने कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय में भारतीय साहित्य और संस्कृति विषय पर अध्यापन कार्य भी किया। देहांत की अगर बात करें तो इनका देहांत 4 अप्रैल सन उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में हुआ। तो ये इनका जीवन जिसमें हमने जन्म के बारे में, शिक्षा के बारे में और इन्हों इन्होंने जीवन में जो विविध कार्यक्षेत्र को चुना उसके बारे में यहाँ पर बात की है। उनका देहांत जो कि उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में हुआ है। इसके बाद इनकी रचनाओं को अगर देखें तो सबसे पहले इनकी जो काव्य रचनाएं हैं उसमें भगन दूत है, चिंता है, इत्यल्म है, हरी घास पर क्षणभर, बावरा अहेरी, इंद्रधनुष रोंदे हुए, अरि ओ करुणा प्रभाव में, आंगन के पार द्वार, पूर्वी, सुनहरे शैवाल, कितनी नावों में कितनी बार, क्योंकि मैं उसे पहचानता हूँ, सागर मुद्रा, सन्नाटा बुनता हूँ, ये इनके प्रमुख काव्य संग्रह हैं। इसके साथ साथ आप ये ध्यान में रखेंगे कि सदा नीरा इनकी समग्र कविताओं का संकलन है। सदा नीरा नाम से इन्होंने अपनी कविताओं का संकलन किया है जिसमें इनकी समग्र कविताएं शामिल है। लेकिन यहाँ पर हमें कहानियों के बारे में विशेष रूप से जानना है, क्योंकि हम इनके गद्य साहित्य को ध्यान में रखते हुए इनके साहित्य के बारे में जानेंगे या विशेषताओं के बारे में जानेंगे। तो इनकी जो प्रमुख कहानियां हैं उसमें है विपथगा, परंपरा, ये तेरे प्रतिरूप, कोठरी की बात, शरणार्थी और जिज्ञासा, ये इनके प्रमुख कहानी संग्रह हैं। इसके बाद अगर उपन्यास की बात करें तो इनके तीन महत्वपूर्ण उपन्यास हैं, जिसमें एक है शेखर शेखर एक जीवनी, नदी के द्वीप और अपने अपने अजनबी।
यात्रा वृतांत। देखिए, क्योंकि मैंने आपको बताया कि अज्ञेय घुमक्कड़ प्रवृत्ति के व्यक्ति थे, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना इनको अच्छा लगता था, घूमने का शौक था इन्हें, तो इसलिए इन्होंने अरे यायावर रहेगा याद और एक बूंद सहसा उछली इनके प्रमुख यात्रा वृतांत है। उसके बाद निबंध संग्रह की अगर बात करें, त्रिशंकु, सबरंग, आत्मनेपद, हिंदी साहित्य एक आधुनिक परिदृश्य, सबरंग, कुछ राग, आलवाल इनके प्रमुख प्रमुख निबंध संग्रह हैं। इनके नाट्य साहित्य की अगर बात करें तो उत्तर प्रियदर्शी इनकी प्रमुख नाट्य रचना है, उत्तर प्रियदर्शी। अज्ञेय ने अपने जीवन काल में संपादन में भी अपना विशेष योगदान दिया है। इन्होंने न केवल रचनाओं की रचनाएं की है, विविध विषयों पर रचनाएं की है, अपितु संपादन कार्य में भी अपना विशेष योगदान दिया है। तो अज्ञेय ने सबसे पहले अगर हम देखें तो इन्होंने तार सप्तक या जो सप्तक पत्र निकाला था, जिसका जो पहला निकला था उसका नाम तार सप्तक था, बाद में दूसरा, तीसरा और चौथा सप्तक के नाम से इनका संपादन कार्य किया था। और ये किसने किया था? अज्ञेय ने ही किया था। अज्ञेय ने इन सप्तक के माध्यम से जो नई लेखन पद्धति का प्रारंभ करने का प्रयास किया था, नए विचारों को संकलित करने का प्रयास किया था, समाज की समस्याओं को उठाने का प्रयास किया था अपने इन सप्तकों के माध्यम से। प्रत्येक सप्तक में सात कवि थे और इन ये जो सप्तक निकाला था इसमें जो सबसे पहले निकला था उसका नाम तार सप्तक था, ये ध्यान में रखेंगे, जो कि 1943 ईस्वी में संपादित किया। दूसरा सप्तक उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में प्रकाशित हुआ, तीसरा सप्तक उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में और चौथा सप्तक उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में। इसमें ध्यान क्या रखना है कि जो पहला था उसका नाम तार सप्तक था, ना कि प्रथम सप्तक। बाकी सबके आगे दूसरा, तीसरा और चौथा यानी क्रमानुसार उनका अंक दिया हुआ था। इसके बाद इन्होंने अनेक पत्र पत्रिकाओं का भी संपादन किया, जिसमें सैनिक है, विशाल भारत है, प्रतीक है, नया प्रतीक है, नव भारत टाइम्स का भी संपादन किया इन्होंने, दीनमान, ये प्रमुख पत्र पत्रिकाएं थी जिनका संपादन कार्य अज्ञेय ने किया है। उसके बाद अगर पुरस्कार की बात करें तो इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया, भारत भारती सम्मान से सम्मानित किया गया और भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार भी इन्हें प्राप्त हुआ है, जो कि इनकी काव्य रचना कितनी नावों में कितनी बार के लिए इनको दिया गया है। तो ये इनके प्रमुख संपादन कार्य और इनके पुरस्कार व सम्मान के बारे में यहाँ विस्तार से बताया है। अब अगर अज्ञेय की गद्य साहित्य की विशेषताओं की अगर बात करें, प्रमुख रूप से कहानी साहित्य की विशेषताओं की अगर बात करें, तो सबसे पहला पॉइंट हम ये ले सकते हैं कि अज्ञेय एक मनोवैज्ञानिक कहानीकार है। यानी इन्हों इनकी जो कहानियां हैं वो मनोविश्लेषणात्मक कहानियां हैं, जिसमें मन के सूक्ष्म भावों का विश्लेषण अपनी कहानियों के माध्यम से इन्होंने किया है। ये जो विचारधारा है, मनोविश्लेषणवादी जो विचार हैं, ये अज्ञेय ने प्रमुख रूप से अपनी कहानियों में इसको स्थान दिया क्योंकि इससे व्यक्ति के मानसिक स्तर को समझने में हमें सहायता मिलती है। व्यक्ति मन में क्या सोच रहा है, मन में किस प्रकार के उसके भाव आ रहे हैं, जिस जिसका प्रभाव उसके जीवन में पड़ रहा है या समाज को वो प्रभावित कर रहा है। तो इसीलिए अगर हम देखें तो ये एक मनोवैज्ञानिक कहानीकार हैं और इन्होंने मनोविश्लेषणवादी कहानियों की रचना प्रमुखता से की है। दूसरा अगर देखें व्यक्तिवादी चेतना, अज्ञेय के कहानी लेखन को अगर ध्यान से देखें तो इसमें व्यक्तिवादी चेतना दिखाई देती है, यानी व्यक्ति को महत्व दिया गया है और इसी के कारण जो सामाजिक वैषम्य है, दुख दैन्य है, इनके प्रति विद्रोह के भाव देखे जा सकते हैं, यानी यहाँ पर समाज की बजाय व्यक्ति को महत्व दिया गया है। उसके बाद है बौद्धिकता। बौद्धिकता से तात्पर्य क्या है? क्योंकि इन्होंने मनोविश्लेषणात्मक कहानियों की रचना की। मनोविश्लेषण में क्या होता है, मन की जटिलताओं को समझने का प्रयास किया जाता है या मन की जो जटिलताएं हैं उससे जुड़े हुए विषय लिए जाते हैं, तो उनको समझने के लिए बुद्धि का प्रयोग आवश्यक हो जाता है। तो ऐसे गूढ़ विषयों के लिए बौद्धिकता का होना आवश्यक है। तो इसलिए हम देखते हैं कि इनकी कहानियों में बौद्धिकता है। उसके बाद है प्रतीक योजना। प्रतीक योजना यानी जो अपने इन्होंने जो पात्र लिए हैं या जो घटनाक्रम लिया है उसको प्रतीकों के माध्यम से समझाना। तो इन्होंने दोनों प्रकार के प्रतीकों का प्रयोग किया है, स्थूल प्रतीकों का भी प्रयोग किया है और इसके साथ साथ मनोभावों को समझाने के लिए सूक्ष्म प्रतीकों का भी प्रयोग इन्होंने अपनी कहानियों में किया है। उसके बाद देखिए आत्म केंद्रित पात्र। देखिए अज्ञेय जी की कहानियों के जो पात्र हैं, क्योंकि जैसे प्रारंभ में मैंने ये हेडिंग ही डाल दी मनोवैज्ञानिक कहानीकार हैं अज्ञेय, तो इसीलिए इस बात को ध्यान में रखें तो इनकी जो कहानियों के पात्र हैं वो आत्म केंद्रित है। आत्म केंद्रित होंगे तो क्या होगा, समाज से अलग थलग, यानी अपने में समेटे हुए हैं, अपने भावों को, अपने दुख को, अपने सुख को। जैसे हमने जो गैंग्रीन कहानी की है उसको अगर हम ध्यान से पढ़ें तो हम जो मालती के चरित्र को देखते हैं तो मालती क्या है, आत्म केंद्रित है, वो अपने दुख को अपने में समेटे हुई है, अपने जो आसपास के जो वातावरण निर्मित हो रहा है वो उसके स्वभाव के कारण ही तो हो रहा है। जब आगे उसके घर जाते हैं तो भी वो उससे खुल के बात नहीं करती अपने जीवन के बारे में, अपनी समस्याओं के बारे में या अपने वैवाहिक जीवन के बारे में वो आगे से बातें नहीं करती। यहाँ तक कि वो ये भी नहीं झलकाती कि आगे जो लेखक स्वयं उसका मित्र है उसके पहुँचने पर उसे खुशी हुई या नहीं, वो भी व्यक्त नहीं कर पाती। तो इस तरह अगर हम देखें तो इनकी कहानियों के जो पात्र हैं आत्म केंद्रित पात्र हैं। उसके बाद है विषयगत विविधता। आगे की कहानियों को अगर हम देखें तो इसमें केवल एक विषय को प्रधानता नहीं दी गई, अपितु विषय की विविधता हम देख सकते हैं। कहीं पर प्राचीनता है तो कहीं पर इसके साथ साथ नवीनता का भी समावेश किया है, यानी प्रौढ़ता है तो नवीनता दोनों एक साथ देखी जा सकती हैं। इसके साथ अगर हम देखें, मध्यवर्गीय समाज को भी चित्रित किया है, जो मानव जीवन यंत्रवत हो गया है, यानी यांत्रिकता आ गई है मानव जीवन में, उसको भी सुंदर तरीके से कहानियों के माध्यम से अभिव्यक्ति दी है। जो व्यक्ति विशेष की पीड़ा है, घुटन है, उसके संतरास है, दुख है, जीवन में जो वर्तमान जीवन में जो समस्याएं हैं, उन समस्याओं को भी अपनी कहानियों में इन्होंने स्थान दिया है। तो इस तरह हम देखें तो इनकी विषय में विविधता है। अब अगर भाषा शैली की बात करें तो सबसे पहले भाषा देख लेते हैं। भाषा इनकी प्रौढ़ हिंदी है, क्योंकि ये आधुनिक युग के कवि हैं और इन्होंने अपने पात्रों के माध्यम से भाषा का सुंदर प्रयोग किया है और प्रौढ़ता के साथ हिंदी भाषा का प्रयोग इनके पात्र करते हैं। उसके बाद अगर शैली की बात करें तो मनोविश्लेषणात्मक शैली तो इनकी है ही, इसके साथ साथ अपने इन मनोभावों को स्पष्ट करने के लिए संकेत शैली का यानी सांकेतिकता का भी सहारा इन्होंने अपनी कहानियों में लिया है। तो इन जो हमने विशेषताएं ली हैं, इसके आधार पर अगर हम देखें तो ये मान सकते हैं कि अज्ञेय एक कहानीकार के रूप में अपना विशेष स्थान कथा साहित्य में रखते हैं। तो ये आज का हमारा वीडियो था जिसमें हमने जाना कि अज्ञेय का जो जीवन है वो कैसा था और इसके साथ साथ जो उनकी रचनाएं और साहित्य की विशेषताएं, इन सब के बारे में हमने विस्तार से आज यहाँ पर जाना है और उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आया है। अगर ऐसा है तो कमेंट ज़रूर करें, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।